या देवी सर्वभूतेषु माँ शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, Gupt Navratri शास्त्रों के अनुसार समस्त प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए, समस्त प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए Gupt Navratri का समय विशेष रूप से बहुत ही श्रेष्ठ समय होता है। इस समय में जो पूजा आराधना की जाती है, जो भी मंत्र जप किए जाते हैं, जिस भी प्रकार से हम देवी को प्रसन्न करने के लिए मंत्र जपते हैं या कोई पूजा करते हैं, वो गुप्त रखा जाता है और इसीलिए इसे Gupt Navratri कहा जाता है। दोस्तों, सनातन धर्म में वर्ष भर में चार नवरात्रि आती है। दो प्रकट नवरात्रि जिसे कि आम जनमानस सभी लोग जानते हैं, एक आश्विन मास की नवरात्रि होती है और दूसरी नवरात्रि होती है चैत्र मास की। लेकिन इन दो नवरात्रि के अलावा भी दो नवरात्रि और होती हैं जिसे कि Gupt Navratri कहा जाता है और एक नवरात्रि आती है आषाढ़ मास में और दूसरी Gupt Navratri आती है माघ मास में। ये नवरात्रि भी बिल्कुल जैसे हम चैत्र मास की नवरात्रि या आश्विन मास की नवरात्रि होती है, शुक्ल पक्ष में आती है प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तक, उसी प्रकार से माघ मास और आषाढ़ मास की भी जो Gupt Navratri होती है वो शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर और नवमी तिथि तक आती है। इसमें माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों के अलावा दस महाविद्याओं की भी पूजा की जाती है। Gupt Navratri में साधक दस महाविद्याओं की साधना करते हैं और सिद्धियों को प्राप्त करते हैं। Gupt Navratri साधना के लिए विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। कोई मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कोई बहुत अधूरी ऐसी कामना है जिसे चाहते हैं कि बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाए तो Gupt Navratri का समय आपके लिए सर्वश्रेष्ठ समय है। Gupt Navratri तांत्रिकों के लिए, साधकों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण मानी गई है। तांत्रिक और साधक गुप्त साधना करके सिद्धियों की प्राप्ति करते हैं, कठोर तपस्या करते हैं, कई कड़े नियमों का पालन करते हैं और माँ भगवती दुर्गा को प्रसन्न करके अपनी मन चाही कामना को पूर्ण करते हैं। इसलिए बहुत सारे लोगों के मन में ये भ्रम रहता है कि Gupt Navratri सिर्फ तांत्रिकों की नवरात्रि है, ये जादू टोने या तंत्र मंत्र का समय है। नहीं, ये विशेष समय है जब आप साधना कर सकते हैं। ये विशेष समय है जिस समय में आप शक्ति की आराधना करके माँ दुर्गा को प्रसन्न करके अपने जीवन में समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति कर सकते हैं। तो एक आम जनमानस भी Gupt Navratri में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना करके सात्विक पूजा करके, जिस प्रकार से हम नवरात्रि में पूजा करते हैं, चैत्र नवरात्रि में, आश्विन नवरात्रि में, उस प्रकार से इस समय में भी आप माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना करके अपने मन की कोई भी कामना पूर्ण कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि Gupt Navratri, माघ मास की Gupt Navratri कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या होगा, और इसके अलावा किस दिन किस देवी की आराधना की जाएगी, कौन सा मंत्र है जिस मंत्र के जप से आप अपने मन की समस्त कामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। माघ मास की गुप्त नवरात्रि से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि गुप्त नवरात्रि कब से शुरू होगी और कब समाप्त होगी, घट स्थापना का यानी कलश करने कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या है। देखिए, गुप्त नवरात्रि की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी एक February को प्रातःकाल ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर और प्रतिपदा तिथि समाप्त हो रही है दो February को सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट पर। तो माघ मास की गुप्त नवरात्रि दो February यानी बुधवार से शुरू होगी और घट स्थापना का शुभ मुहूर्त होगा दो February प्रातःकाल सात बजकर नौ मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट तक। यही समय है घट स्थापना के लिए। अगर आप कलश की स्थापना करना चाहते हैं तो सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक आप कर लीजिए कलश की स्थापना, क्योंकि इसके बाद द्वितीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। तो माघ मास की गुप्त नवरात्रि दो February से शुरू होगी और दस February गुरुवार के दिन नवरात्रि का समापन होगा, यानी पारण का दिन जो होगा वो दस February के दिन होगा। और अब जानते हैं कि गुप्त नवरात्रि में किस दिन हमें माँ भगवती दुर्गा के कौन से स्वरूप की आराधना करनी है। तो देखिए, दो February से गुप्त नवरात्रि की शुरुआत होगी तो प्रथम दिन दो February आप घट की स्थापना करेंगे और इसके साथ ही माँ भगवती दुर्गा के प्रथम स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा करेंगे। तीन February गुरुवार है, आज के दिन माँ दुर्गा के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा की जाएगी, जो कि माँ दुर्गा का द्वितीय स्वरूप माना जाता है। और चार February शुक्रवार के दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा होगी। माँ भगवती दुर्गा का तीसरा स्वरूप है माँ चंद्रघंटा। पाँच February शनिवार के दिन माँ कुष्मांडा की पूजा होगी और छह February रविवार के दिन माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप माँ स्कंद माता की पूजा होगी। सात February सोमवार है, माँ कात्यायनी की पूजा होगी और आठ February मंगलवार के दिन माँ कालरात्रि की पूजा की जाएगी। नौ February बुधवार है, आज माँ महागौरी की पूजा होगी और दुर्गा अष्टमी है ये, तो दुर्गा अष्टमी की विशेष पूजा होती है। आप बहुत अच्छे से माँ महागौरी की पूजा आराधना करेंगे। दस February गुरुवार के दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा होगी। ये गुप्त नवरात्रि का अंतिम दिन है, आज व्रत का पारण होगा। अगर आपने नवरात्रि में कलश की स्थापना की है तो आज ही के दिन आप कलश का विसर्जन भी करेंगे। तो ये माँ दुर्गा के नौ स्वरूप हैं जिनकी आराधना आप गुप्त नवरात्रि में भी उसी प्रकार से करेंगे जिसे कि चैत्र नवरात्रि, शारदीय नवरात्रि में करते हैं। और माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के अलावा गुप्त नवरात्रि में दस महाविद्याओं की भी आराधना की जाती है। शास्त्रों के अनुसार दस महाविद्याओं की अगर गुप्त नवरात्रि में आराधना की जाए तो समस्त प्रकार की सिद्धियों की प्राप्ति हो जाती है, समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। आइए जानते हैं दस महाविद्याओं के नाम जिनकी आराधना हमें गुप्त नवरात्रि में अवश्य करनी चाहिए।
माँ काली, माँ तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माता छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माता बगलामुखी, माता मातंगी और माता कमला देवी। ये दस महाविद्याएं हैं जिनकी आराधना हमें Gupt Navratri में अवश्य करनी चाहिए। और अब जानते हैं कि Gupt Navratri में किस मंत्र के जाप से समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। मात्र एक ही मंत्र हम जपें और हमारे मन की चाहे जो भी कामना हो वो पूर्ण हो जाए। इसके लिए जो सबसे महत्वपूर्ण मंत्र होता है वो नवार्ण मंत्र होता है। नवार्ण मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र का आप अधिक से अधिक जप कर सकते हैं, जितना आपके पास समय हो, सुबह शाम दोनों समय चाहे तो कर सकते हैं। और Gupt Navratri में माँ भगवती की जो पूजा की जाती है, हमेशा ध्यान रखें गुप्त रूप से करनी चाहिए। मतलब जो भी आप पूजा कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं या कलश की स्थापना आपने की है या कोई भी मंत्र सिद्ध कर रहे हैं या कोई विशेष मनोकामना है जिसके लिए आप कोई विशेष पूजा आराधना कर रहे हैं, ये बात आप चर्चा नहीं करते हैं किसी से। जैसे कि हम प्रकट नवरात्रि में पूजा करते हैं पूरे धूमधाम से, उस प्रकार से Gupt Navratri में नहीं की जाती है। ये साधकों का समय होता है, साधना का समय होता है, तो शांत मन से एकांत में ये पूजा आराधना की जाती है। और शास्त्रों के अनुसार इसी कारण इस समय में की गई पूजा प्रार्थना बहुत शीघ्र फलीभूत होती है। कोई भी मनोकामना हो, Gupt Navratri में अगर आप उसके लिए साधना करते हैं, कोई विशेष मंत्र जप करते हैं, कोई विशेष उपाय करते हैं, तो वो आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण होती है। ये बहुत ही प्रभावी, बहुत ही शक्तिशाली समय होता है। तो अगर आप साधक हैं, शक्ति के आराधक हैं, तो Gupt Navratri के ये नौ दिन आपके लिए वरदान के समान हैं। तो इस समय का आपको लाभ उठाना चाहिए। दोस्तों, Gupt Navratri में किस प्रकार से माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना करनी चाहिए, कलश की स्थापना किस प्रकार से करें, अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए कौन सा उपाय हमें Gupt Navratri में करना चाहिए या Gupt Navratri की प्रतिदिन की पूजा विधि क्या होगी, ये समस्त जानकारी की वीडियो आपको आगे चैनल पर मिलेंगी। तो आप चैनल से जुड़े रहें, जिससे कि इस Gupt Navratri में माँ भगवती दुर्गा की आराधना हम साथ साथ कर सकें। अगर Gupt Navratri से संबंधित आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, जिससे कि Gupt Navratri शुरू होने से पहले आपको आपके प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।